कि हलो दोस्तो मैं यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है मैं आपको आज बताऊंगा पीशी में कभी कबार अपना पीशी नोड डिस्पली होता है मसलों पावर अगर की लाइट है तो सब ओन होती है में मगर डिस्पले नहीं देता है इसके लिए अपन क्या करेंगे तो मैं यह आपको बतांगा यह अपना मदरवॉड्वूड है तो इस कर दिने को पहले तो रेम चेक करनी है कि एक बार आप रैम एक बार निकालके वापिश लगा सकते हो तो डिस्प्लेः आ सकते हुआ फिर भ towel रेम को बाहर निकालके clean कर लो या फिर शीमोस है यह शीमोस लगवा है इसको आप कर कर सकते हो यह अपनी रेम है यहां पर रेम लगी है देखो यहां पर इसकी तो वाइरिंग क्या है कि टाइट की वे क्योंकि यह फैन है इस दर फैन के अंदर आ जाती है इसके लिए अपने टाइट कर दी फिर फैन है ना तूट जाता है वाइर अदर फैन की ताड़ी तूट यहां पर लगी आती है रेम ठीक है तो यह आप रेम एक बार लगा के चेक कर सकते हो यह मैं बता दूँ आपको रेम कैसे लगानी है और इसको कैसे लगाई है आपकी तुरकार लगानी है लगा के आप है चेक कर सकते हो देखो अभी बताता हूं आप यह अपनी रेम यहां पर इसको एक बार आप निकाल लो यह इसमें लगी हुए रेम 4GB DDR3 इसको आपने SCP में वापीस ए यह जो कट होता है इसके अनदर यह kız मदर गया हुण से झाल इसके मदरोके नदर जो कट इसमें मिलाणी है कर्ट मिल जाएगा तब यह ढ़र्ञण आईगी तो अपस परकार 성нее अंदर लगा लो फिर अपने पिछी को ओन करके देख लो डिस्पेले आपके आज आईगी रेम टाइट होने ची यह ची तरह सी लोक है यह दुन्हों तरप के लोक होती है इसको लगाना पड़ता है वह रेम टाइट नहीं होती है और यह अपना सीमोस बोलते हैं इसको यह सीमोस यह भी आप है यह निकाल वापिछ लगा दो अब पिछी को ओन कर दिया मैंने आप देख सकते हो डिस्पेली देखो कहां पर आ रही हो जेप्रोनिक्स नाम आ रहा है अब यह आप अगे आगे क्या रहा देखते हैं अपना अब बंद हो गया अभी विंडो टैन है इसमें डिस्पेली देखो आपके सामने आगी इस प्रकार आप अपना फिशी चेक कर सकते हो रेम बोगर निकाल के नेक ध्यांद रखना वो रेम अच्छी तरह लगानी है अच्छी तरह नहीं लगी तो जल सकती है तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंड और सब्सक्राइब जरूर करना से अब बाइसाब सुने लाड़े